Hello everyone, welcome again to learn with dritiman. तो कल हम लोगों ने अविकारी शब्द यानी अव्यय इसका टॉपिक किया था। तो आप लोगों ने बहुत अच्छे ही मार्क्स लेके आते हो, सभी के 10 या 11 इस तरीके से मार्क्स रहे हैं। तो देखिए एक क्वेश्चन जो था जिसमें प्रॉब्लम आ रही थी, जिसमें मनीषा, फिनाज और पूजा, इन्होंने थर्ड क्वेश्चन में बोला था कि हमें इसमें नहीं समझ में आया। तो क्वेश्चन था मोहन बाजार की ओर गया, ठीक है। तो इसमें जो की ओर शब्द है यह क्या है? क्रिया विशेषण था, विशेषण था, समुच्चय बोधक था या सर्वनाम था? तो मैंने आपको बताया था आंसर क्रिया विशेषण, वो बिल्कुल सही था, लेकिन उसके अंदर भी मैंने रीतिवाचक क्रिया विशेषण बता दिया था जो गलत था। आंसर क्या था? स्थानवाचक क्रिया विशेषण, ठीक है। तो आप लोग उसको सही कर लेना। तो अब ये क्वेश्चन जो है वो आपको सही हो चुका है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन था फिफ्थ क्वेश्चन, जिसमें अमित कह रहे थे कि मैं छुट्टी के दिन घर पर रहता हूँ, तो इसमें उन्होंने कहा था कि ये जो पर है ये निपात क्यों नहीं हो सकता। तो देखिए पूरा सेंटेंस आपको पढ़ना चाहिए कि मैं छुट्टी के दिन घर पर रहता हूँ, तो यहाँ पर समय की बात हो रही थी, ठीक है। तो यहाँ निपात नहीं होगा, यहाँ क्रिया विशेषण होगा, और कौन सा? कालवाचक क्रिया विशेषण, ठीक है। किस दिन घर पर रहता हूँ? छुट्टी के दिन घर पर रहता हूँ। तो यहाँ पर समय की बात हो रही थी। तो चलिए नेक्स्ट आज हम करेंगे काल का टॉपिक। आप लोगों ने बहुत अच्छे से पढ़ लिया होगा, चलिए प्रैक्टिस करते हैं। काल क्या होते हैं, सबसे पहले हम थोड़ा सा इसकी बात कर लेते हैं। तो काल का अर्थ होता है समय। क्रिया के जिस रूप से उसके होने का पता चलता है तो उसे क्या कहते हैं? काल कहते हैं, ठीक है। काल के इस रूप से क्रिया की पूर्णता, अपूर्णता, इसका क्या होता है? समय का बोध होता है। तो काल जो है तीन प्रकार के होते हैं, भूतकाल, वर्तमान काल और भविष्य काल। तो चलिए क्वेश्चन करेंगे, उसके आगे हम समझेंगे इसके बारे में। क्वेश्चन वन देखिए, किस वाक्य में हेतु हेतु मद भूतकाल का प्रयोग हुआ है? ऑप्शन है गुरु जी आएँगे तो अध्यापन होगा, उसने खाना खाया और चल पड़ा, अब तक बस जा चुकी होगी, या सावधानी बरतते तो दुर्घटना न होती। तो यहाँ पर हेतु हेतु मद भूतकाल जो है वह किसमें है? फटाफट से इसका सही आंसर जो है सोचिए।
ये क्वेश्चन जो है ये पीएसआई में आया है आपके लास्ट ईयर जब 2018 में एग्जाम हुआ था उसमें, ठीक है। तो ऐसे ही क्वेश्चन जो है वो reet में भी आपके आएँगे। तो फटाफट से इसका सही आंसर जो है वो आपको बताना है। तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? सबसे पहले देखिए हेतु हेतु मद भूतकाल जो है वह english का क्या है? कंडीशनल सेंटेंस है, ठीक है। कंडीशन जो है वो होनी चाहिए और वो किसमें? भूतकाल में, पास्ट में। तो यहाँ पर इन चारों ऑप्शन में आंसर जो है वो ऑप्शन डी रहेगा, सावधानी बरतते तो दुर्घटना ना होती, ठीक है। पहले ये चीज हो चुकी है, तो ये क्या है? कंडीशनल सेंटेंस है कि यदि ऐसा होता तो ऐसा हो जाता, इस तरीके से। तो भूतकाल में देखिए सेंटेंस जो है वो सामान्य भूतकाल का होता है, अपूर्ण भूतकाल जिसमें कार्य पूरा नहीं हुआ था लेकिन अभी भी चल रहा है, संदिग्ध जिसमें संदेह होता है, आसन्न भूतकाल जो कि बिल्कुल निकटता की बात करता है कि अभी अभी कार्य पूरा हुआ था, पूर्ण भूतकाल जो कि पूरा हो चुका, और हेतु हेतु मध्य भूतकाल जो कि कंडीशनल सेंटेंस होता है जिसमें क्या होती है, ऐसा होता तो ऐसा हो जाता। सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण है, सीता बाजार जाती होगी, रमेश ने समाचार पत्र पढ़ा, वर्षा हो रही थी या वह कोलकाता जाता है। ये क्वेश्चन भी आपका एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो यहाँ पर सामान्य वर्तमान काल का उदाहरण कौन सा होगा? तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, फटाफट से सोचिए। तो बिल्कुल यहाँ आंसर रहेगा वह कोलकाता जाता है। तो बिल्कुल यह वर्तमान काल का है, वो भी कौन सा? सामान्य वर्तमान काल। नेक्स्ट देखिए ए ऑप्शन जो है कि सीता बाजार जाती होगी, तो जाति यह भी वर्तमान काल का है, जाति से पता करेंगे कि वह वर्तमान काल का है। और होगा हमें क्या बताएगा? संदेह बताएगा, होगी, ठीक है। तो यह संदिग्ध वर्तमान काल का एग्जाम्पल है। रमेश ने समा-, समाचार पत्र पढ़ा, तो रमेश ने क्या किया? समाचार पत्र पढ़ा, तो ये क्या होगा? ये भूतकाल का होगा। वर्षा हो रही थी, तो पहले हो रही थी, अब नहीं, ये भी भूतकाल का ही एग्जाम्पल है। तो यहाँ वर्तमान काल का क्या है? वह कोलकाता जाता है। किस वाक्य में क्रिया वर्तमान काल में है? उसने मिठाई खा ली थी, मैं तुम्हें पत्र लिख रहा हूँ, अचानक विद्युत आपूर्ति भंग हो गई या आज वे आने वाले थे। तो यहाँ पर वर्तमान काल का उदाहरण कौन सा होगा जिसमें क्रिया वर्तमान काल में हो रही है?
तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल आंसर आप लोग सही सोच रहे हैं, मैं तुम्हें पत्र लिख रहा हूँ, ठीक है। ये किसका उदाहरण है? ये अपूर्ण वर्तमान काल का उदाहरण है। लिख रहा हूँ यानी अभी भी लिख रहा हूँ, प्रक्रिया जो है वो चल रही है, पूरी नहीं हुई है। उसके बाद उसने मिठाई खा ली थी, तो यहाँ तो थी से ही पता लग रहा है भूतकाल है। अचानक विद्युत आपूर्ति भंग हो गई, आपूर्ति जो है वो भंग हो गई यानी हो चुकी, तो ये भी भूतकाल का है। आज वे आने वाले थे यानी अभी तो नहीं आए हैं, आज आने वाले थे, ठीक है, तो यह क्या है? यह भी वर्तमान काल नहीं है। निम्न में से किस वाक्य में क्रिया भूतकाल में नहीं है? वह पढ़ रहा था, उसने पढ़ाई की थी, वह पढ़ने वाला है, उसने पढ़ाई कर ली थी। तो यहाँ बहुत ही आसान जो है वह आपको इन चारों ऑप्शन में दिखाई देगा जहाँ भूतकाल में नहीं है क्रिया। तो यहाँ पर बिल्कुल आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन सी, वह पढ़ने वाला है। तो ये क्या है? ये भविष्य की बात है, ठीक है ना। उसने पहले पढ़ा था और ना ही वह पढ़ रहा है, वो क्या है? वह पढ़ने वाला है, अभी ये प्रक्रिया हुई नहीं है, ठीक है। तो ये है भविष्य का। यहाँ पूछा था कि भूतकाल में नहीं है, तो ये क्या है? ऑप्शन सी है। इसके अलावा वह पढ़ रहा था, तो ये क्या है? पढ़ रहा था यानी कि अपूर्ण भूतकाल है। उसने पढ़ाई की, तो की का मतलब है कि भूतकाल की बात हो रही है, उसने पढ़ाई की थी, तो ये क्या है? बात पूरी हो चुकी है, ठीक है, अब तो नहीं पढ़ रहा है वो, तो इसका मतलब ये है पूर्ण भूतकाल। उसने पढ़ाई कर ली थी, तो ये भी वही बात है कि उसने पढ़ाई कर ली थी, यह भी पूर्ण भूतकाल का उदाहरण है। मुक्ता ने खाना पकाया, इस वाक्य में कौन सा काल है? सामान्य भूत, अपूर्ण भूत, संदिग्ध भूत या पूर्ण भूत? मुक्ता ने खाना पकाया। तो यहाँ पर जो आंसर रहेगा वो क्या रहेगा? यहाँ पर इस वाक्य में जो क्रिया है वह किस काल का एग्जाम्पल दे रही है? तो आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल क्वेश्चन फाइव का आंसर रहेगा सामान्य भूतकाल, ठीक है। मुक्ता ने खाना पकाया।
और देखिए अपूर्ण भूत जो है, जब क्या हो जाता, यहाँ पर होता कि मुक्ता ने, मुक्ता खाना पका रही थी, ये हो जाता। संदिग्ध भूत होता तो क्या होता कि मुक्ता ने खाना पकाया होगा। पूर्ण भूत होता तो यही वाक्य क्या हो जाता कि मुक्ता ने, मुक्ता खाना पका चुकी थी। ठीक है, चलिए तो एग्जाम्पल से ही आपको ये चीज समझ में आ जाएगी और अगर कोई डाउट आता है तो प्लीज बताइएगा। निम्नलिखित वाक्य में से आसन्न भूत किस वाक्य में है? आसन्न का अर्थ क्या होता है? निकट, और भूत का अर्थ होता है पास्ट, है ना, जो पहले कार्य हो चुका है लेकिन अभी अभी हुआ है। वे दिल्ली चले गए, मोहित स्कूल पहुँच चुका है, शिक्षक पढ़ा रहे होंगे, हो सकता है मैं भी चलूं। तो बिल्कुल निकटतम जो प्रक्रिया हुई है भूतकाल में, तो यहाँ पर कौन सा एग्जाम्पल होगा? तो यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल आंसर रहेगा मोहित स्कूल पहुँच चुका है। तो ये है जो शब्द है, इसको समझकर ऐसा नहीं सोचना है कि वर्तमान काल है। सेंटेंस पूरा पढ़ना है, मोहित स्कूल पहुँच चुका है यानी कि अभी अभी पहुँचा है। ठीक है, अगर होता कि मोह, मोहित स्कूल पहुँच चुका था तो यही वाक्य जो है वो पूर्ण भूतकाल हो जाता। वे दिल्ली चले गए, ये क्या है? वो तो चले गए, तो ये क्या है? पूर्ण भूतकाल। शिक्षक पढ़ा रहे होंगे, तो यहाँ पढ़ा रहे होंगे, यह अपूर्ण भूतकाल का उदाहरण पूरा नहीं हुआ है, जो अभी भी चल रहा है। हो सकता है मैं भी चलूं, तो यहाँ पर क्या है? हो सकता है, यहाँ पर क्या है? मैं भी चलूं, संभावना जो है वो जताई जा रही है। तो ये कौन सा काल होगा? संभाव्य भविष्य काल। ठीक है, संभावना जताई जा रही है कि भविष्य में ऐसा होगा, हो सकता है मैं भी चलूं। अपूर्ण भूत का उदाहरण है। अपूर्ण भूत से समझ में आया होगा कि भूतकाल में जो कार्य पूरा नहीं हुआ है वो प्रक्रिया अभी भी चल रही है। मित्र मिल गया था, बालक सो रहा था, वर्षा हुई होगी, वर्षा हुई थी। तो अब आपको ये चीज जो है वो समझ में आ रही होगी कि सबसे पहले देखिए, अपूर्ण यानी कि जो पूरा नहीं हुआ है, और भूत यानी कि पास्ट की बात। तो जो कार्य भूतकाल में पूरा नहीं हुआ है अभी भी चल रहा है, तो अब फटाफट से इसका आंसर जो है वो सोचिए।
तो बिल्कुल यहाँ पर आंसर जो है वो बिल्कुल दिख रहा है कि बालक जो है वो सो रहा था, यानी अभी भी क्या है, सो ही रहा है। तो बालक सो रहा था, यह है अपूर्ण भूतकाल। बाकी के ऑप्शन देखिए, मित्र मिल गया था, ठीक है, तो मित्र मिल गया था, ये पूर्ण भूतकाल है। वर्षा हुई होगी, तो हुई से क्या है, भूतकाल, और होगी से क्या है कि संदेह है, इसमें संदिग्ध है, तो संदिग्ध भूतकाल। वर्षा हुई थी, तो यहाँ पर वर्षा हुई थी, ये क्या है, भूतकाल है, और वो भी कौन सा है, सामान्य भूतकाल। सॉरी, वर्षा हुई थी, ये क्या है, पूर्ण भूतकाल। हेतु हेतु मत भूत का उदाहरण है, तुम आते तो मेरा काम बन जाता, लड़के थक गए थे, इस साल बारिश होने की संभावना है, घोड़े के चार पैर और दो कान होते हैं। तो यहाँ पर हेतु हेतु मत भूत का उदाहरण है। तो सोचिए, मैंने आपको बताया था हेतु हेतु मत भूत क्या होगा, वह कंडीशनल सेंटेंस होगा, परिस्थिति जन्य, ठीक है। तो यहाँ पर जो भूतकाल का उदाहरण है, तो आंसर बिल्कुल स्पष्ट दिखाई दे रहा है कि तुम आते तो मेरा काम बन जाता, ठीक है। यहाँ पर तो जो है उसी ने बता दिया है कि ऐसा हो जाता, तो यहाँ पर जाता से ये मत समझिएगा कि ये वर्तमान काल की बात है, तुम आते तो मेरा काम बन जाता, यानी वो आया नहीं था। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन नाइन, भारत की स्थिति दूसरी है, इसका भूतकालीन रूप होगा। तो ये आपके एग्जाम में लास्ट ईयर ही क्वेश्चन पूछा गया था, भारत में ऐसी स्थिति थी, भारत में स्थिति दूसरी थी, भारत की स्थिति दूसरी थी। तो यहाँ पर बिल्कुल स्पष्ट लाइन ये हो जाएगी आपकी कि ये वर्तमान में है, भारत की स्थिति दूसरी है। तो भूतकालीन रूप बनाने के लिए आपको क्या करना होगा, इसी को सेंटेंस को एज इट इज देखकर और इसे थी में बदलना होगा। आंसर क्या आएगा, भारत की स्थिति दूसरी थी। तो ये इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन टेन, किस वाक्य में भूतकाल नहीं है? लड़के स्कूल से लौट आए हैं, खिलाड़ी मैदान में खेल रहे होंगे, अब वे खेल चुके, तुम मेहनत करते तो उत्तीर्ण होते। तो इस वाक्य में भूतकाल में नहीं है, वह आपको यहाँ खोजना है।
तो सोचिए। तो देखिए यहाँ पर भूतकाल में नहीं है, ये चीज आपको देखनी है। तो तुम मेहनत करते तो उत्तीर्ण होते, तो ये कौन सा है? ये तो हेतु हेतु मद भूतकाल है। अब वे खेल चुके, ठीक है, तो खेल चुके ये क्या है? ये है, यह भी भूतकाल का उदाहरण है। खिलाड़ी मैदान में खेल रहे होंगे, तो यहाँ पर खेल रहे से क्या है? वर्तमान काल है, और होंगे से क्या है? संदिग्ध वर्तमान काल है, ठीक है। लड़के स्कूल से लौट आए हैं, यह भी है को समझकर वर्तमान काल नहीं सोचना है, क्योंकि लड़के स्कूल से लौट आए हैं, अभी अभी लौटे हैं, तो यह है आसन्न भूतकाल। तो यहाँ आंसर रहेगा ऑप्शन बी कि खिलाड़ी मैदान में खेल रहे होंगे। नेक्स्ट है क्वेश्चन इलेवन, निम्नलिखित में से किस वाक्य में भविष्यकाल नहीं है? हम कल सुबह परीक्षा दे रहे होंगे, हो सकता है मैं भी जाऊं, हम शाम को बाजार चल रहे हैं, विपिन बहुत तेज दौड़ता होगा। यहाँ पर किस वाक्य में भविष्य काल नहीं है? तो देखिए यहाँ पर आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल यहाँ आंसर रहेगा ऑप्शन डी, विपिन बहुत तेज दौड़ता होगा। ठीक है, तो यहाँ क्या है? ये वर्तमान काल का उदाहरण है, वह भी है संदिग्ध वर्तमान काल। ठीक है, दौड़ता से क्या है? वर्तमान काल, और होगा से क्या है? संदिग्ध। तो यह है संदिग्ध वर्तमान काल का उदाहरण। बाकी ऑप्शन देखिए, हम कल सुबह, भाई कल सुबह करेंगे तो ये तो क्या है? परीक्षा दे रहे होंगे, भविष्य की बात है। हाँ, हो सकता है मैं भी जाऊं, अभी तो नहीं गया है, लेकिन यह भी भविष्य की ही संभावना बता रहा है कि हो सकता है, तो यह है संभाव्य भविष्य। हम शाम को बाजार चल रहे हैं, यानी अभी तो नहीं चले हैं लेकिन हम शाम को चलेंगे, इसका अर्थ यह है। तो यह क्या है? यह भी वर्तमान काल का उदाहरण है। निम्नलिखित वाक्यों में से पूर्ण भूत किस वाक्य में है? सुमित स्टेशन पहुंच चुका था, भास्वित नहाया होगा, गार्गे पढ़ रहा था, तीर्तीशु खेलता तो जीत जाता। निम्नलिखित वाक्यों में पूर्ण भूत किस वाक्य में है? यानी कि भूतकाल है, पहले हो चुका है और वह भी पूर्ण यानी complete हो चुका है वो कार्य, तो किसमें काम जो है वो पूरा हो चुका है, ये आपको देखना है।
तो यहाँ पर जो आंसर होगा वो क्या होगा? बिल्कुल आंसर होगा सुमित स्टेशन पहुँच चुका था, ठीक है। तो ये कार्य जो है वो पूरा हो चुका था, तो ये है पूर्ण भूतकाल। भास्वित नहाया होगा, अब यहाँ क्या है कि भास्वित नहाया, ये है भूतकाल, और होगा से क्या पता लगेगा? संदिग्ध भूतकाल। गार्गी पढ़ रहा था, यानी पहले पढ़ रहा था और अभी भी वो पढ़ ही रहा है, तो ये कार्य जो है वो पूरा नहीं हुआ है, तो यह है अपूर्ण भूतकाल, क्योंकि कार्य जो है वो भूतकाल में प्रारंभ हुआ और अभी भी चल रहा है, तो ये क्या है? अपूर्ण भूतकाल। तीर तीर्षु खेलता तो जीत जाता, ठीक है, तो यानी काम तो हुआ था, अगर वो ऐसा करता तो ऐसा हो जाता। तो यदि और तो ये चीज अगर आती है तो क्या है? हेतु हेतु मध्य भूतकाल। तो इस तरीके से 12 में से आपके कितने सही हुए हैं आपको ये बताना है। कोई भी अगर डाउट रहता है, क्योंकि हो जाता है, गलती आपसे भी होती है, मुझसे भी होती है, तो हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। नेक्स्ट वीडियो के लिए आप लोग तैयार करके आइएगा, लिंग और कारक का test होगा तो आप लोग थोड़ा बहुत पढ़ के आइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.